आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है, कह रहे हैं कंडोम निम्न में से, ठीक है, किस कारण से सर्वाधिक प्रचलित होते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। सबसे पहले ये है, ये कह रहे हैं इंसेमिनेशन के लिए प्रभावी अवरोध होते हैं। दूसरा, ये सहवास कार्य में कोई दखल नहीं देते। तीसरा है ये एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज के खतरे को कम करने में सहायता करते हैं। चौथा ये उपयोग सभी। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसका मतलब होता है इंसेमिनेशन का मतलब होता है वीर्य सेचन, ठीक है, वीर्य सेचन, ठीक है, मतलब जो शुक्राणु होते हैं वो कह सकते हो जो मादा जननांग होते हैं वहां तक पहुंचाया जाता है, ठीक है, इसे इंसेमिनेशन बोलते हैं, ठीक है, जिसे वीर्य सेचन बोल सकते हैं, ठीक है। तो इंसेमिनेशन के लिए क्या होते हैं, प्रभावी अवरोध होते हैं, मतलब जो मतलब जो शुक्राणु होते हैं, ठीक है, इसकी वजह से यानी कंडोम की वजह से कह सकते हो जो शुक्राणु होते हैं वो मादा जननांग तक नहीं पहुंच सकते हैं, यानी प्रभावी अवरोध होते हैं, तो ये राइट हो जाएगा, इसके लिए प्रचलित होते हैं। दूसरा ये सहवास जो इंटरकोर्स होता है, ठीक है, सहवास कार्य में कोई दखल नहीं देते, तो मतलब यहाँ पर जो इंटरकोर्स होता है उसमें कोई दखल नहीं देते, तो ये भी सही है, तो ये भी राइट हो जाएगा। तीसरा ये एसटीडी जिसे हम यहाँ पर, ठीक है, कहते हैं यौन, ठीक है, संचारित रोग, ठीक है, तो जो एसटीडी होता है जैसे कि यहाँ पर कह सकते हो एड्स हो गया या सिफेलिस हो गया, ठीक है, तो इसके खतरे को कम करने में सहायता करते हैं। तो जो यहाँ पर कह सकते हो कंडोम की वजह से एसटीडी जो रोग होते हैं वो नहीं होते हैं, यानी एसटीडी रोग के खतरे कम हो सकते हैं, ठीक है, तो ये भी सही है। और चौथा है उपयोग सभी, तो ये हमारा राइट हो जाएगा। अब यहाँ पर समझ लेते हैं कंडोम क्या होता है, ठीक है, ये कह सकते हो एक ऐसा जो रबर होता है, ठीक है, रबर, तो रबर का कह सकते हो एक ये उपकरण होता है जो कि लेटेक्स, सॉरी लेटेक्स रबर से ये बनता है, ठीक है, लेटेक्स, ठीक है, लेटेक्स रबर से ये बनता है, ठीक है, और यहाँ पर अधिकतर इसको उपयोग किया जाता है इंटरकोर्स के दौरान, जो कि यहाँ पर विभिन्न प्रकार के एसटीडी रोग से बचाने के लिए उपयुक्त होता है ये, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन फोर्थ होगा, पहला, दूसरा, तीसरा गलत हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।